दोस्तों, आपके अपने YouTube channel PM MEENA में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं आज आपके सामने bsf Tradesman 2022 के अकॉर्डिंग latest update लेके हूँ। दोस्तों, आप सभी को पता होगा bsf डिपार्टमेंट ने आपके लिए ऑनलाइन मोड पे अलग-अलग ट्रेड के लिए आवेदन मांगे गए थे। बहुत सारे कैंडिडेट ने इसमें आवेदन किया है। तो दोस्तों, अगर हम हर स्टेट की बात करें तो लगभग पच्चीस हज़ार से तीस हज़ार के बीच में फॉर्म आए हैं। टोटल अगर हम इंडिया की बात करें तो दो लाख के समथिंग फॉर्म आपके आएंगे। इन दो लाख फॉर्म में से आपकी पचास हज़ार फॉर्म reject होने वाले हैं। हाँ दोस्तों, मैं आपको विद प्रूफ के साथ बताने जा रहा हूँ कि आपको अगर ऐसी email आईडी आ गई, ऐसी email आईडी पे ऐसा मैसेज आ गया तो आपका फॉर्म reject है। साथ ही मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके यह पासवर्ड गुम हो गए तो आपका एडमिट कार्ड भी डाउनलोड नहीं होगा। तो सतर्क रहिए, एक बार इस वीडियो को पूरा देखिए। साथ ही अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जरूर कीजिए, क्योंकि bsf व ऑल पोस्ट ट्रेडमैन की latest update सबसे पहले आपको इस चैनल के माध्यम से मिलने वाली है। साथ ही हर वो जानकारी आपको सटीक मिलने वाली है। दोस्तों, आपने जब फॉर्म फिलअप किया था तो आपने फॉर्म तो फिलअप कर दिया, फिर भी तीस परसेंट कैंडिडेट ऐसे हैं उन्होंने फॉर्म में गलतियां की है। उन गलतियों का मैसेज अब आएगा, आने वाला है। वह बहुत सारे कैंडिडेट के पास आ चुका है। बहुत सारे कैंडिडेट हमारे स्क्रीनशॉट भी भेजे हैं, विथ प्रूफ के साथ मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। पहला वो मैसेज आपको दिखाऊंगा, ये वो पासवर्ड है, वो आपको गुम नहीं होने चाहिए, तो आप वो एक बार जरूर देखिएगा। दोस्तों, इस प्रकार का मैसेज आपके पास आया होगा जब आपने फॉर्म फाइनली सबमिट कर दिया उस टाइम। अगर किसी कैंडिडेट के पास ये email पे मैसेज नहीं आया तो वह अभी उसको रीसेट करके ये मैसेज प्राप्त करे, क्योंकि इसमें जो पासवर्ड नजर आ रहे हैं आपको K Y no Q C six and B D J, यह ही वो पासवर्ड है। तो आप इस पार्ट को चेंज भी कर सकते हो, अपना नाम व कुछ भी दर्ज करके, बट यह पासवर्ड गुम नहीं होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों इसी के जरिए आपका फिजिकल का एडमिट कार्ड आप डाउनलोड कर सकते हो। आपका फिजिकल का डाउनलोड लॉगिन करके ही निकलेगा। पहले आपको email आईडी दर्ज करनी पड़ेगी, फिर आपको यह पासवर्ड दर्ज करने पड़ेंगे। हाँ, आपके रजिस्ट्रेशन नंबर से आपका एडमिट कार्ड नहीं डाउनलोड होगा दोस्तों, आपको लॉगिन करना पड़ेगा अपनी email आईडी प्लस अपनी जो पासवर्ड आए थे आपकी email आईडी पे, उनके माध्यम से ही आपका एडमिट कार्ड आप डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों, किसी कैंडिडेट के पास अगर ये डिलीट हो गया है या डिलीट नहीं हुआ है तो आप इसका स्क्रीनशॉट या अपनी कोई कॉपी में उतार लो, या आप इस नेम को चेंज भी कर सकते हो न्यू पासवर्ड डाल के।
वही आप जब ई मित्र पर फॉर्म भरा रहे हो वही इसको कर सकता है, या आप अपने मोबाइल फ़ोन में भी इसको लॉगिन करके कर सकते हो, क्योंकि इसके माध्यम से आपकी पूरी चयन प्रक्रिया की जो एडमिट कार्ड आएंगे, एग्जाम, फिजिकल, मेडिकल, सबके एडमिट कार्ड आपको इसके माध्यम से लॉगिन करके प्राप्त कर सकते हो। दूसरी जानकारी यह है कि इस प्रकार का अगर आपके पास मैसेज आएगा यानी कैंसिल का, वो आपको मैं मैसेज दिखा रहा हूँ। दोस्तों अगर आपको इस प्रकार का ईमेल आता है, इस प्रकार की अगर आपके पास मेल आ गई ईमेल आईडी पे, जब आपके फॉर्म की लास्ट डेट है उसके 1 मई के बाद में, यानी 1 मार्च, सॉरी दोस्तों 1 मार्च को आपको ऐसे मेल आएंगे ईमेल आईडी पे, जिसका फॉर्म reject होगा उसी के ही पास मेल आएंगे। हाँ दोस्तों, तो अगर आपके पास your application for BSF requirement post has been rejected in, यानी आपकी जो bsf का फॉर्म आपने डाला था वो reject हो चुका है। दोस्तों जब आपका पैरामिलिट्री स्टाफ का फॉर्म अप्लाई हुआ था उसमें बहुत सारे कैंडिडेटों ने मिस्टेक की थी, बहुत सारे कैंडिडेटों के फॉर्म reject हुए थे। इस बार भी ऐसा ही होने वाला है। राजस्थान में तीस हज़ार व यूपी बिहार में बीस पच्चीस हज़ार के माध्यम से आपके फॉर्म भर रहे हैं, उनमें से तीस परसेंट कैंडिडेटों के फॉर्म reject होने वाले हैं हंड्रेड परसेंट। एक मार्च बाद में आपको पता चल जाएगा। तो दोस्तों जिस कैंडिडेट का इस प्रकार ईमेल आईडी पे मैसेज आएगा उसका फॉर्म reject होगा, उसमें फिर कोई फेर बदलाव नहीं होगा। जो भी करना है आप लास्ट डेट से पहले पहले ही कर सकते हो, कोई सुधार करना हो। एक कैंडिडेट एक ही फॉर्म अप्लाई कर सकता है, अगर कोई दो फॉर्म अप्लाई किया है तो आप एक फॉर्म को reject कर दो अभी लॉगिन करके, अन्यथा आपके दोनों फॉर्म reject होने वाले हैं। तो दोस्तों सटीक से सटीक जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर कीजिएगा। अगर आपको जीके क्विज देने आप इंस्टाग्राम को वह आप टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिएगा। आप, आपके मन में जो भी डाउट आप इंस्टाग्राम को फॉलो करके हमें मैसेज कर सकते हो। Thank you दोस्तों, आपके अपनी यूट्यूब चैनल PM MEENA में।